और अब हम चलते हैं पैगंबर मुहम्मद साहिब के जीवन को थोड़ा जान लें कि कैसे वे मात्र एक सामानी व्यक्ति से कैसे एक पैगंबर बने कैसे एक धर्म के संस्थापक बने हदरत मुहम्मद जो इसलाम धर्म के प्रवक्तक हैं ये मूलता कुरैशी कबीले के थे कबीले कई होते थे कुरेशी कबीले के थे और उस कबीले में भी कई जातियां प्रजातियां थी जिस पर हम फिर आगे चर्चा करेंगे अभी आप ये समझ लें कि ये किस कबीले के थे कुरेशी कबीले के और जन्म इनका हुआ था पांच सो सत्तर इस्वी में पांस सौ सत्र इस्वी में ख्याल करिए लगवग पांस सौ सत्र इस्वी पूर्व भारत में स्वामी महावीर ने जन्म लिया था लगवग पांच सो सत्तर ईस्वी पूर यानि एक स्वामी महावीर के एक डेड़ हजार वर्ष बाद अरब खेत्र में इसलाम धर्म के संस्थापक का जन्म हुआ केवल तुलना करने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि भारत उस समय कहां था जब इसलाम धर्म का प्रादुर्भाव होता है पैगंबर की जो माता थी इनका नाम अमीना था और पता जी का नाम अब्दल्ला दुर्भाग से पिता की मृत्यू इनके जन्म से पहली हो गई पिता की मृत्यू इनके जन्म से पहली हो गई और मा की मृत्यू भी इनके जन्म के छए वर्ष बाद यानि छए वर्ष की उम्र में यह एक तरीके से अनात हो गया है उनका बच्पन एक तरीके से अनात के रूप में गुजरता लेकिन सबागे से इनका पालन पोशण इनके चाचा ने बड़ी जम्मेदारी से किया और इनका लालन पालन अबू तालिब चाचा के दौरा जो कुरान है कुरान धार्मिक ग्रंद इसलाम का इसमें इनके कई नाम दिये हुए हैं अहमद, मुहमद, अल-अमीन ऐसे चार-पाँच नाम से इनको पकारा गया है कुरान में बच्पन से ही हजरत मुहमद बड़े मिधावी थे बड़े बिद्धिमान थे सत्यवादी थे और एकाग्र मन के थे एक लक्षिन कराता था बच्पन से ही सत्यवादी बिद्धिमान और अपने चाचा के साथ जिसका नाम मैंने बताया अबू तालिब उनके साथ उन्हेंने बहुत सारी यात्राइं की व्यापारिक संब्द ने और खुद भी एक तरीके से व्यापार से जुड़ गए बड़े दूर दूर के क्षेत्रों की यात्राइं उन्हें की कुरेशी कबीले के होने के नाते उसमें वो लोग जो लोग व्यापार से जुड़ गए थे उनके साथ इन्होंने भी काफी देशाटन किया और व्यापार करते रहे और ऐसा करते करते एक पारंगत व्यापारी के रूप में जाने जाने लगे एक अच्छे व्यापारी के रूप में इनका नाम अपने कबीले में अपने क्षेतर में हुआ हजरत मुहम्मद का तो हजरत मुहम्मद माँ बाप बहुत जल्दी गुजर गए चाचा के दोरा इनका लालन पालन और उसके बाद व्यापार से जुड़ गए और एक बहुत अच्छे व्यापारी के रूप में अपने क्षेतर में जाने जाने लगे जब ये बड़े हुए समय के साथ साथ तो ऐसे ही जब व्यापार के सम्मंद में विभिन क्षेतरों में गए तो एक जगए उनकी मलाकात एक इसाई पादरी से हुई जिसका नाम बहिरा था क्रिष्टियन पादरी इसाई मैंने आपको बताया कि आपको याद होगा कि बाइजन्टाइन अंपायर जो उत्तर पश्चम में था वहां के लोग इसाई थे उन्ही इसाईयों में से एक इनकी आत्रा के दौरान इनसे टकरा गया एक पादरी एक धार्मिक गुरु इसा से उनके प्रवचन से मुहमद, पैगम मुहमद, हजरत मुहमद काफी प्रभावित हुए और यहां पर उनका थोड़ा सा धार्मिक जुकाओ और बढ़ता हुआ नदर आया पचीस साल के होते होते इनकी भेंट एक खादिजा नाम की विद्वा से हुआ याने पचीस वर्ष के पूर्व ही इनकी मुलाकात उस पादरी से हो चुकी थी, धार्मिक प्रविच्ति, धार्मिक रुजान बढ़ चुका था, उसके प्रवचन से प्रभावित होकर और वो इसाई था, कबीले का एक बंदा, जिसका नाम हदरत मुहमद, उसकी मुलाकात होती है इसाई पादरी से, उसके प्रवचन से प्रवचन से प्रभावित होता है, और धार्मिक रुजान बढ़ता है इसी दोरान पचीस वर्ष के होते होते, उनकी मुलाकात होती है एक महिला से, जिसका नाम था खादीजा, ये स्वायम चालिस साल की महिला थी, उम्र में, उम्र में ये महिला चालिस वर्ष की थी, लेकिन उनसे पंदरा साल बड़ी थी, स्वायम पचीस के थे और खादीजा चालिज की थी लेकिन इसे बावजूद दोनों ने विवा करने का निश्च्चा हुआ दोनों के बीच वा हुआ और ये खादीजा जो थी वो भी स्वैम एक व्यापारी थी और इसी व्यापार की सम्मंद में इसे मलाका थी और एक सफल व्यापारी थी वो खादीजा उट का व्यापार करती थी उट का व्यवसाय करती थी उट का लेंदेन करती थी और विद्वा हो चुकी थी चालिस वर्ष की थी तो पहले व्यवा में विद्वा हो चुकी थी पतिकी मृत्य हो गई थी और उसने स्वैम ने अपना बिजनिस अपना व्यापार बढ़ाया और उसमें स अधिकतर मृत्य के शिकार हो गए अधिकतर के मृत्य हो गए एक बेटी बची बस जिसका नाम था फातिमा बेटी का नाम फातिमा बाद में जोहरा नाम भी था उसका वही बच्ची फातिमा का जिक रहा करना इसलिए जरूरी है कि फातिमा वही बच्ची है जिसका विवाबाद में जिस युवक से हुआ उसका नाम अली था वह योग बाद में खलीफा बनता है इसलाम का चौथा खलीफा खलीफा क्या है इस पर हम चर्चा करेंगे पर फिल हाल याप जान लें कि खलीफा इसलाम धर्म का सरवोच शासक प्रशासक धर्म गुरू पैगंबर जहां स्वैम पहले संस्थापक धर्म गुरू थे अली चौथा बना और अली कौन था इनकी बेटी का मुहमद हजरत मुहमद की बेटी का पती बेटी का नाम था फातिमा फातिमा का विवा अली से होता है और अली बाज में आने वाले समय में चौथा खलीफा बनता है विवा के बाज समय के साथ साथ इनकी धार्मी प्रवृत्ती और बढ़ती ही गई और ये स्वैम बहुत से सवाल अपने से करने लगी जैसा की होता है कि एक समय ऐसा आया कि इन्होंने एक जगह जाकर एक तरीके से ध्यान एक तरीके से उन्होंने अपने को एक जगह सीमित कर लिया हीरा नाम की जगह पर और कहते हैं कि वहां कुछ समय के प्रवास के एकांत वास के बाद उनको ऐसी अनुभूती हुई कि उन्हें कुछ जग्यान मिला है ऐसा माना जाता है कि एक उन्हें बहुत एक उन्हें दैवी संदेश के रूप में कुछ बातें मिली और उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि उन्हें कुछ जग्यान मिला है यही से शुरू होता है पैगंबर बनने का जो परिवर्तन उनके विचार में वे एक तरीके से संदेश वाहक थे भगवान के या अल्ला के संदेश वाहक के रूप में उन्हें जो वहाँ ज्यान प्राप्थ हुआ अब उनके उपर ये दाइत वा गया कि वे उसको लोंगों को बताएं परचार पसार करें उनके इत्जारों के साथ समाज के कुछ लोग जोड़ने लगे प्रारम में तो यह संख्या बहुत छोटी थी और उनके अपने स्वयम के ही परिवार के लोग बामुश्किल जोड़े उनके विचार जो थे वो तत्काली समाज से कुछ अलग भी थे और शायद यह कारण था मुख्य जिससे की लोगों में इसके इनके विचारों का विरोध भी हुआ यह मुहमद प्रगंबर मुहमद इनकी जो इबादत जो प्रार्थना की विदी थी उस विदी के तहट इनका कहना था कि मुझे जो मिला है वह दैवी है और उसके तहट इबादत पाने के लिए हमें जो विदी अपनानी होगी वो है दैनिक प्रार्थना दानिक प्रार्ळना। स्वायम को एक संदेश वहाग, संदेश वहाग किसका संदेश वहाग, इश्वरी सथा का, जिसे उन्हेंने अल्ला कहा। उसका अपना संदेश वहाग की रूप में देखते थे और वहीं से वो पैगंबर मुहम्मद कहला है, रसूल कहला है उनका कहना था कि प्रार्थना करना सबसे महत्वपूर्ण तरीका है वहां तक पहुंचने का और पक्की इबादत के तहट जो उन्होंने विधी बताई, बड़ी सरल विधी उनकी नजर में थी पहला था दैनिक प्रार्थना और दूसरा था नैतिक सिध्धानतों का पालन क्या? दैनिक प्रार्थना, इन्हें रोज पूजा करो बस पूजा भी प्रार्तना करते रहे और दूसरा नैतिक सिध्धानतों का पालन अब ये नैतिक सिध्धानतों का पालन कैसे होगा ऐसी क्या नैतिक सिध्धान थे जिसके पालन पर उन्होंने जोर दिया पैगंबर मुहम्मद ने जिसे वे अप रसूल मानते थे अपने को दूसरा जो था चोरी ना करना ये उनके विचारों के अनुसार ऐसे विचार थे जो उन्हें संदेश वहक होने के नाते मिले थे और जिसको उनको जनता को बताना था उनमें चेतना जगानी थी और उनमें इन विचारों का पचार पसार करना था मुहम्मद पैगंबर के विवाहु परांत का जो घटना करम है वो बड़ा रोचक है और घटना बड़ी तेजी से घटी है जिस कबीले के वो थे जैसा मैंने पहले बताया कुरेशी कबीला उस कबीले की बुराईयों से वो थोड़ा चिंतित हो चुके थे और एक तरीके से उनको बड़ा अफ्सोस होता था कि उनके कबीले में इस तरह की बुराईयों हैं और कौन सी बुराईयों थे जिसका मैंने जिक्र किया पूर में लेकिन व्यापार में भी बड़ी सफल थी बड़ती चिंताओं को बड़ते सामाजिक दोशों को देखते हुए उनका मन खिन हो चुका और परणाम क्या हुआ कि मुहम्मद साहब एक दिन मक्का की और मक्का से थोड़ी दूर एक जगह है हीरा वहां की गुफा में चले गया और वहां एक तरीके से ध्यान में बैठ गया है यह सोचने के लिए कि यह जो समस्याएं हैं सामाजिक समस्याएं इसका क्या निरा करना है यदि हम तुलना करें तो ऐसा ही कुछ महावीर के साथ हुआ ऐसा ही कुछ गौतमबुद के साथ हुआ तो कुछ इसी तरह की घटना मामत हदरत के साथ भी हुई और वह वहां ध्यान मक्न हो गया और कुछ दिनों बाद एक दिन उनको कुछ ऐसी ध्वनी सुनाई दी जिससे उन्हें लगा कि वो कह रही है ध्वनी कि तुम अल्ला के द्वारा भेजे गए हो तुम्हें अल्ला के द्वारा भेजे हुए कार के लिए भेजा गया है बस यहीं से मौम्मद हज़रत में परिवर्टन आया और उसके बाद से सतत रूप से मौम्मद पगंबर का चिंतन बढ़ता रहा यह जो रात है जिस रात को यह पहली बार यह हद्सा हुआ जब उनको लगा कि अल्ला की आवाज या कुछ ऐसी आवाज उनके पास आई है सांकेतिक आवाज उस रात को लवलत अलकद्र कहा जाता है वह रात कहलाती है लवलत आश्वानी थी एक तरीके से उनको ये लगा किये क्या चीज कुछ अन्होनी हो रही है तो वो डर के भागने लगे घर की और जाने लगे लेकिन ऐसा कहा जाता है कि देवदूतों ने उन्हें रोका जो कुछ ऐसे संकेत उनको मिले जिसमें उनको रोकने का प्रयास किया गया और इस प्रयास का प्रणाम क्या हुआ कि मौम्मद हजरत रुक गया उन्होंने फिर से उसे सुना फिर से वही बात सुनी और फिर मन उनका प्रसन्न चित्त हुआ तसली मिली रात मिली और ये उनके मन में सुनिश्चित आई कि जो कुछ घटना हुई है वह वही घटना है जिसके परिप्रेक्ष में जिसके जिसकी खोज में मैं इस हीरा नाम की जगह में गुफ़ा पर आया था इसलाम में ये जो घटना है इस ग्यान को खुदाई इलहाम कहा जाता है ये जो ग्यान उनको मिला देवदूतों के मध्यम से और साथ ही अल्लाह की आवाज का जो भान हुआ वह घटना कहलाती है खुदाई इलहाम मुहमत साहब को जो भी ग्यान मिला इस दरम्यान और उसके बाद कई वर्ष्णों तक ऐसा कहा जाता है कि यही ग्यान यही देववानी कुरान के ग्रंट में संग्रहित रूप में है तो दूसरे शब्दों में कुरान क्या है कुरान अल्ला के दौरा दिये गए उस ग्यान का संकलन है जो हजरत मुहमत को हीरा की गुफा में पहली बार प्राप्त हुआ और आगे कई वर्ष्णों तक चलता रहा यह कोई एक ही दन के ग्यान का संकलन नहीं है इस बात को ख्यान लएंगे और चूँकि यह अल्ला की वाणी है चूँकि यह अल्ला के संदेश है इसलिए इस ग्रंट को बहुत पवित्र मना गया and यह इसलाम धर्म का धारमिक मुक्ः धारमिक ग्रंट बन गया जैसे क्रिश्चन धर में बाइबल है, हिंदू धर में गीता, भगवत गीता ये रमायन है, सिक धर में गुरु गरंटि साहिब है, ऐसे ही इसलाम धर में कुरान का स्थाना आजा, और कुरान क्या है? ऐसा माना जाता है कि अल्ला के द्वारा भीजे गए संदेशों का संकलाद तो ऐसा माना जाता है कि कुरान क्या है? अल्ला के द्वारा मौमद हज़रत के माध्यम से दिये गए संदेशों का संकलन है, और इसलिए अत्यादिक पवित्र गरंथ है, बहुत पवित्र गरंथ है ये पवित्र कुरान शरीफ काल के बाद कालांतर में अर्बी में लिखा हुआ और इसमें कुल मिलाकर 114 ध्याए जिसे हम सूरा कहते हैं और प्रथम अध्याए से लेकर इसमें 114 ध्याए और प्रथम अध्याए से लेकर आगे आगे जैसे कुरान शरीफ बढ़ता है, वैसी वैसे इन अध्याएं की जो साइज है, वो छोटी होती जाती इसका मतलब यह हुआ कि जो अंतिम अध्याए है वो सबसे चोटा है, सबसे ज़्यादा लग हुआ, कितने अध्याए एक सौचोधा अध्याए और कुल 6,360 पध्याए हैं, पध्याए ने क्या, गद्याए का उल्टा, तो हम पहले गद्याए जान लें, गद्याए ने, जो स में लिखे हुए हैं, और इसलामभी परंपरा के अनुसार, इसमें क्या है, वही जो पूर में बताया गया, यानि अल्ला के संदेश, अल्ला के संदेशों का राच्याए और जो खुदा ने मुहम्मद साहब को दिया, इस उद्याश से कि मुहम्मद साहब उनकी अल्ला के सं जन में फैलाएं ये तो बात हुई कुरान शरीफ की संग्शिप्त में और इसलिए इसकी पवितरता की बात समझना बहुत जरूरी है इसलाम के इतिहास की जो सामगरी की बात यदि करते हैं तो इतिहास की दृष्टी से भी कुरान शरीफ अत्याधिक महत्पूर्ण गरंथ है है तो वो धार्मिक गरंथ लेकिन धार्मिक गरंथ होने के साथ साथ इसमें राजनातिक और इतिहासिक पुट भी सम्मिलित है पर चुकि मुलरूप से धार्मिक गरंथ है और अल्ला के संदेशों का संकलन है कुरान का विवेचन करते समय कुरान का समालोचना करते समय इतिह रासकारों को राजनीतिकारों को बड़ा सजग रहना पड़ता है ताकि किसी तरह से इसमें किसी तरह की छेड़ छा उनकी जो एनेलिसिस उनकी जो समालोचना है उसमें किसी तरह का ऐसा द्वांद्व ना दिखे इस पकार एतिहासिक दिश्ट्री से भी यह ग्रंथ धार्मिक इतना पवित धर्म ग्रंद कि अल्ला की वानी के रूप में इसे कहा जाता है। उत्रादिकारियों का करम है। मुहमद पैगंबर के बाद जो उत्रादिकारी बने एक के बाद एक जिसमें एक उत्रादिकारी का मैंने पूर में जिक्र किया अली का। धर्म गुरू धर्म का मुखिया उत्रादिकारी कि इनका मुहमद पैगंबर का। तो अलममून जो तद्कालीन खलीफा थे उन्होंने कहा कि ये खुदा की वानी ही नहीं है बलकि खुदा की रचना है। और उस विकार उसे एक और उच्च स्थर पर ले जाने का प्रयास किया है। अलममून ने जो उस समय खलीफा थे खुदा की वानी ना हो करके उन्होंने घोशित किया कि ये तो उन्हीं की रचना ही है। और इसलिए से पढ़ने के लिए हमें बहुत तरह की टीकाओं की जुर्णत है। टीका कार्थ क्या है। टीका कार्थ विविन अन्य शुरूतों से उसका मिलन करते हुए एक निश्कर्च पे निकलना। टीका कार जो टिप्णी करते हैं और अपने तरीके से अपने तहीं एक अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं तो ये इसका प्राणाम यह हुआ कि इसकी बहुत सारी टीकाय हुई और टीकाओं की रिचना करी मड काल के जो विद्वान हैं उन्होंने किरान के वचनों के लिए तो बहुत सारे अभिलेखों का भी सहरा लिया जो ततकालीन समाज में जो बहुत सारे अभिलेक थे चाहे शिरा लेक के रूप में चाहे पतों में लिखे हुए चाहे अन्य जर्यों से कागज में लिखे हुए इन की मदद से भी कुरान के ए्दिहासी परिप्रेक्ष को समझने में सहायता मिली है Пर जरुरत पर समझने के लिए इन अभिलेकों की इन अन्य शुरुतों की सहायता लेना अत्यावशक रहा आगे हम शुरुतों के बारे में थोड़ा विस्तार से बात करेंगे कि क्या क्या शुरुत थे कुरान के अलावा जो कुरान को बहतर समझने में हमें मदद किया अब फिलहाल हम ग्यान मिलने के बाद अल्ला की आवाज सुनने के बाद अल्ला की वाणी सुनने के बाद उन्होंने क्या किया वे अपने छोटे से कुटम छोटे से दल के साथ यहां वहां उन्होंने घूमना शुरू किया लोगों को अपनी बातें बतानी शुरू की और इस प्रकार प्रयास कि सभी लोग उनके द्वारा बताय हुए मार्ग पर चलना शुरू करें दीरी दीरी ये जो गुरुप है ये गुट है वो थोड़ा थोड़ा बढ़ने लगा पूर में करीब पचास लोग ही थे और इन पचास लोगों के साथ शुरू हुआ गुट आज सोचिए कितना विशा काय रूप ले लिया है कि पूरे विश्व में एक बहुत बहुत बड़ी जन संख्या इसलाम धर्म की अनियाई है मुहमद पैगंबर की अनियाई है